एक जमाने मैं निरोध भी बेचता था यूज करके ही फिर में देचता हूँ भाई अभी तो जै जुलेलाल चालीज ब्रेंड होगी टेस्ट करके खा के इंजॉय करके फिर मैंने हाप तो रनवीर जब भी आप किसी भी ब्रेंड दे जुड़ते हैं चाहे वो जिंक्स हो या कोई और भी तो आपका क्राइटेरिया क्या होता है कि उसको पहले यूज करते हैं इसतिमाल करते हैं क्या औक शापसोच अभुते कोई निकर ते नहीं सर करता हूं मैं सर जेनिवनली सर एक जमाने में निरोध भी बेचता था तो पर नहीं कहा है याँ वो बॉट 12 साल होगे सर बात को हाई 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 रन्वीर ने यह वाक़ी फैक्च्छल बात है यूज करके ही फिर्मे देचता हूँ बाई पता हो ना चीना क्योंकि जब ही सर आय थे तब ही मैं काउला काउला था ब्रैंड वर्ल्ड में अभी तो जै जुलेलाल 40 ब्रैंड होगे हाई रन्वीर रूक रहे है रूक रहे है तो अज़े सर चब याद है यश्राज में पहली मीटिंग में वो चीन्ज लेके नहीं आये थे अपने साथ याद है सर आपको मैंने बोला है सर आपका वाइब एक्तम अच्छा है लेकिन मैं तब तक हा नहीं बोल सकता हूं जब तक मैं खुद चखू नहीं तो दूसरी मीटिंग की वहां जब ही मीटिंग में एंट्री ऐसे चिंग्स नूडल्स और बिसिकली इन्होंने में को छेजवान चटनी खिला के भसा दिया वो जो नशा है ना छेजवान चटनी में हाहा सूपे को पता चले तो सब टेस्ट करके खा के एंजॉय करके फिर मैंने हां बोला फैक्टल बात है आई रिमेंबर हमने नूडल बनवाया अट यश्राज और इन्होंने ऐसे करके और फिर बुला मैं की चो बेसिकली बेसिकली वो जो दूसरे भी बेचे रहे थे नूडल बीडल उन लोग की भाई साब वाट लगाने के चक्कर में तो वित बिक प्लांस और वेरी अग्रेसिव प्लांस वो आय थे काफी साल पहले लेकिन फैक्टल बात है मेरे भाई मैंने हाँ तब तक नहीं बोला जब तक मैंने ट्राइ करके देखा नहीं कि वाकई इसमें दम है की नहीं और हाँ नूडल तो माइंड ब्लॉइंग था ही लेकिन शेजवान चटनी पर तो मैं फिता हूं दो चीज में को बहुत बहुत अच्छी लगती है इस हर लाइफ में एक न